नमस्कार दोस्तों, मैं Santosh Patel स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। आज की वीडियो में हम MS access में crosstab query को समझने वाले हैं। crosstab query जो कि किसी लार्ज टेबल की रिपोर्ट जनरेट करने के लिए यूज की जाती है। यदि हमने MS access में कोई एक बड़ी टेबल बनाई है और उस बड़ी टेबल के डेटा की यदि हमें समरी प्राप्त करनी है, रिपोर्ट जनरेट करनी है, तो उसके लिए हम crosstab query का उपयोग कर सकते हैं। access के प्रीवियस वीडियोस में हमने सिलेक्ट query को, अपडेट query को, अपेंड query को, डिलीट query को सीखा है। आज की वीडियो में हम crosstab query को सीखने वाले हैं। तो पहले हम इस query का इंट्रोडक्शन समझते हैं, इसके बाद crosstab query को MS access software पर प्रैक्टिकली यूज करना भी सीखेंगे। तो देखते हैं crosstab query होती क्या है। यह एक स्पेशल टाइप की query होती है। जो हमने अभी तक query पढ़ी है वह सभी तो बेसिक query थी, लेकिन crosstab query एक स्पेशल query है जो डेटा की समरी प्रोवाइड करती है। यदि आपको डेटा की समरी प्राप्त करनी है, रिपोर्ट प्राप्त करनी है, तो आप crosstab query को यूज कर सकते हैं। लार्ज टेबल की रिपोर्ट जनरेट करने के लिए crosstab query का उपयोग किया जाता है। यदि आपके पास एक बड़ी टेबल है, बड़ा डेटाबेस है और उसकी आपको रिपोर्ट प्राप्त करनी है, तो आप crosstab query का यूज कर सकते हैं। crosstab query डेटा पर मल्टीपल टाइप्स के फंक्शन को यूज करने की सर्विस प्रोवाइड करती है। जब हम crosstab query को अप्लाई करते हैं, लगाते हैं, तो हम इसके साथ मल्टीपल टाइप के फंक्शन भी यूज कर सकते हैं, जैसे कि sum function, average function, count function, max function, min function. जो रिपोर्ट जनरेट होगी उसमें हम कई प्रकार के फंक्शन भी यूज कर सकते हैं। हमने यहाँ पर एक टेबल का एग्जाम्पल लिया है जिसको हम crosstab query के द्वारा यूज करने वाले हैं। फॉर एग्जाम्पल, हमारे पास एक स्टूडेंट की टेबल है जिसमें स्टूडेंट की कई प्रकार की जानकारी है, लेकिन हमें यह पता करना है कि हमारे किस क्लास में किस कैटेगरी के कितने स्टूडेंट हैं। हमने एक स्टूडेंट की टेबल बनाई है जिसमें स्टूडेंट के बहुत सारे रिकॉर्ड हो सकते हैं, अलग-अलग प्रकार की जानकारी हो सकती है, लेकिन हमने यहाँ पर एक रिपोर्ट जनरेट करी है कि हमारे पास जो स्टूडेंट हैं कौन सी क्लास में किस कैटेगरी के कितने स्टूडेंट हैं, यह हमें रिपोर्ट प्राप्त करनी है। तो उसके लिए हम crosstab query को यूज कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास चार क्लास के स्टूडेंट हैं, dca, बीसीए, pgdca और टैली। और स्टूडेंट की जो कैटेगरी है वह भी चार हो सकती हैं, जनरल, ओबीसी, एससी और एसटी। अब यदि हमें यह पता करना है कि dca क्लास में जनरल कैटेगरी के कितने स्टूडेंट हैं तो हम यहां से पता कर सकते हैं, ओबीसी कैटेगरी के कितने स्टूडेंट हैं तो यहां से पता कर सकते हैं, एससी कैटेगरी का कोई भी स्टूडेंट नहीं है और एसटी कैटेगरी के 10 स्टूडेंट हैं। तो जो एक स्टूडेंट टेबल हम बनाएंगे उसकी यदि हमें रिपोर्ट प्राप्त करनी है तो हम crosstab query का यूज कर सकते हैं। यह query टेबल के डेटा को एनालाइज करती है, एनालिसिस करती है और कुछ कंडीशन के आधार पर, कैलकुलेशन के आधार पर हमें एक रिपोर्ट बनाकर दे देती है, जो कि होती है crosstab query. तो अभी हमने crosstab query का इंट्रोडक्शन समझा, उसका एक एग्जाम्पल देखा। अब चलते हैं MS access software पर और crosstab query को हम प्रैक्टिकल एग्जाम्पल से समझते हैं। तो अब हम MS access software में आ गए हैं। यहां पर आज हम crosstab query को प्रैक्टिकली यूज करना सीखने वाले हैं। तो फॉर एग्जाम्पल हमारे पास एक टेबल है, एडमिशन टेबल। आप देख सकते हैं एडमिशन टेबल में कई प्रकार की फील्ड हैं, कई प्रकार के कॉलम हैं। स्टूडेंट का रोल नंबर है, नेम है, क्लास है, सिटी है, कैटेगरी है, मार्क्स है और फीस है। अब यदि हमें इस टेबल का कोई रिपोर्ट जनरेट करना है, कोई समरी प्राप्त करनी है, तो उसके लिए हम crosstab query का यूज कर सकते हैं। हम इस टेबल पर crosstab query को अप्लाई करने वाले हैं, तो पहले हमें अपनी टेबल को क्लोज करना है। query को लगाने के लिए, query को क्रिएट करने के लिए सबसे पहले हमें क्रिएट टैब को सिलेक्ट करना होता है। क्रिएट टैब को यहां पर query डिजाइन ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। query डिजाइन, जिस टेबल पर आप query अप्लाई करना चाहते हैं उस टेबल को सिलेक्ट करें। तो हम एडमिशन टेबल पर query को अप्लाई करना चाहते हैं, हमने एडमिशन टेबल को ऐड किया और डायलॉग बॉक्स को क्लोज कर दिया। बाय डिफॉल्ट MS access में सिलेक्ट query यूज की जाती है, सिलेक्ट query होती है, लेकिन हमें जो query यूज करनी है वह है हमारी crosstab query. तो यहां पर आपको query का टाइप चेंज करना होगा और सिलेक्ट करना होगा crosstab query को। तो यहां से हमने crosstab query को सिलेक्ट किया। अब आप अपनी query की रिपोर्ट में जो जो कॉलम शो करना चाहते हैं, जो भी कॉलम सिलेक्ट करना चाहते हैं, उनको आप यहां से सिलेक्ट करें। तो फॉर एग्जाम्पल हमें अपनी रिपोर्ट में स्टूडेंट की क्लास को शो करना है, स्टूडेंट की कैटेगरी को शो करना है और स्टूडेंट की फीस को शो करना है। हमने यहां पर तीन कॉलम लिए हैं। आपको crosstab query में कम से कम तीन फील्ड को, कम से कम तीन कॉलम को सिलेक्ट करना अनिवार्य है। अब आपको यहां पर जो crosstab फील्ड है, crosstab फील्ड यहां पर डिसाइड करना होगा, सेट करना होगा कि आपकी कौन सी फील्ड रो की हेडिंग होगी, कौन सी फील्ड कॉलम की हेडिंग होगी और कौन सी फील्ड की आपको वैल्यू शो करनी है। तो फॉर एग्जाम्पल रो हेडिंग बना दिया है क्लास को, मतलब जो हमारी क्लास होगी वह रिपोर्ट में रो वाइज शो की जाएगी। कैटेगरी को हमने बना दिया है कॉलम हेडिंग, मतलब रिपोर्ट में जो कैटेगरी होगी वह हमें कॉलम वाइज शो की जाएगी। और जो फीस है, फीस की हमें वैल्यू शो करनी है, वैल्यू।
तो हमने यहाँ पर फीस में क्या सिलेक्ट किया है, वैल्यू। और जिस फील्ड पर आप वैल्यू सिलेक्ट करेंगे आपको ग्रुप बाय ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको मल्टीपल टाइप के फंक्शन भी दिए जाते हैं। आप अपनी आवश्यकता अनुसार जो भी फंक्शन यूज करना चाहते हैं उस फंक्शन को यहाँ से सिलेक्ट करें। तो फॉर एग्जाम्पल हम सम फंक्शन का यूज करना चाहते हैं, सम फंक्शन का। अब हमारी जो रिपोर्ट तैयार होगी उसमें स्टूडेंट की क्लास होगी, कैटेगरी होगी और फीस होगी, और कैटेगरी वाइज हमें फीस का सम करके शो किया जाएगा। जो भी हमारे स्टूडेंट हैं उनकी कैटेगरी के आधार पर हमें फीस का सम करके शो किया जाएगा। हम रन बटन पर क्लिक करते हैं और query को रन करते हैं। आप देख सकते हैं हमारे सामने जो रिपोर्ट बनकर आई है इसमें जो हमारी रो की हेडिंग है वह हो गई है क्लास। हमने रो हेडिंग बनाया था क्लास को, यहां पर हमारी सारी क्लास आ रही है, BCA, dca, DTP, MCA, pgdca और टैली। यहां पर कोई भी क्लास रिपीट नहीं होगी, कोई भी डेटा रिपीट नहीं होगा। और कॉलम की हेडिंग हमने क्या बनाई थी, कैटेगरी। तो पहली कैटेगरी हो गई जनरल, दूसरी कैटेगरी ओबीसी, तीसरी कैटेगरी एससी और चौथी कैटेगरी एसटी। अब यदि हमें यह देखना है कि बीसीए क्लास में किस कैटेगरी की कितनी फीस भरी है, तो आप बीसीए क्लास में देख सकते हैं जनरल कैटेगरी से हमें फीस प्राप्त हुई है बीसीए की कितनी, ग्यारह हजार पांच सौ रुपए। ओबीसी कैटेगरी के किसी भी स्टूडेंट ने बीसीए की फीस नहीं दी है। एससी कैटेगरी से हमें फीस कितनी प्राप्त हुई है बीसीए की, दो हजार रुपए। एसटी कैटेगरी से हमें बीसीए की कोई भी फीस प्राप्त नहीं हुई है। इसी प्रकार से dca क्लास की हमें केवल ओबीसी कैटेगरी से फीस प्राप्त हुई है बारह हजार छह सौ रुपए। डीटीपी क्लास में हमें केवल एसटी कैटेगरी से चार हजार रुपए फीस प्राप्त हुई है। इसी प्रकार से एमसीए क्लास में हमें जनरल कैटेगरी से कुछ फीस मिली है और ओबीसी कैटेगरी से कुछ फीस मिली है। यह होती है crosstab query, जो एक बड़ी टेबल में से कुछ कॉलम को सिलेक्ट करके एक रिपोर्ट बनाने के लिए यूज की जाती है। यहां पर हमने क्लास, कैटेगरी और फीस के आधार पर यह रिपोर्ट जनरेट करी है। आप अपनी टेबल की कितनी भी फील्ड को सेलेक्ट करके इस प्रकार की रिपोर्ट जनरेट कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें कम से कम आपको crosstab query में तीन फील्ड को सिलेक्ट करना अनिवार्य होगा। यदि हम वापस query का design view खोलते हैं, design view, तो आप यहां से query का design view भी देख सकते हैं। यह हमारी query है। फॉर एग्जाम्पल हमने यहां पर design view में सम फंक्शन के स्थान पर काउंट फंक्शन को लगा दिया। काउंट मतलब हमें काउंटिंग करनी है कि किस कैटेगरी में कितनी फीस, कितनी बार फीस भरी गई है, काउंटिंग करनी है। अब हम query को रन करते हैं तो आप देख सकते हैं जो बीसीए क्लास है इसमें जनरल कैटेगरी की दो फीस हमें प्राप्त हुई है, एससी कैटेगरी की एक फीस प्राप्त हुई है। dca क्लास में ओबीसी कैटेगरी से हमें तीन फीस प्राप्त हुई हैं। आप टेबल पर यदि डबल क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं ओबीसी कैटेगरी का एक स्टूडेंट, दूसरा स्टूडेंट और तीसरा स्टूडेंट, चौथा स्टूडेंट, पांचवा स्टूडेंट और छठवां स्टूडेंट, टोटल छह स्टूडेंट हैं ओबीसी कैटेगरी के। एक स्टूडेंट यह रहा ओबीसी कैटेगरी का, एक स्टूडेंट यह रहा और एक स्टूडेंट यह रहा। तो हमारी टेबल में dca क्लास के तीन स्टूडेंट हैं जो कि ओबीसी कैटेगरी के हैं, इसीलिए यहां पर हमें आउटपुट में क्या दिखाया जा रहा है, थ्री दिखाया जा रहा है। इस प्रकार से आप एक रिपोर्ट जनरेट करने के लिए crosstab query का यूज कर सकते हैं। अब हम अपनी query को सेव करते हैं। इसको नाम दिया है मैंने crosstab और ओके किया तो हमारी query सेव हो जाएगी। अभी हमने एडमिशन टेबल पर crosstab query को लगाकर स्टूडेंट रिकॉर्ड की टेबल बनाना, रिपोर्ट बनाना सीखा। अब हम एक प्रोडक्ट टेबल पर भी इस query को लगाकर सीखने वाले हैं। प्रोडक्ट टेबल पर हमने यहाँ पर एक प्रोडक्ट टेबल बनाई है जिसमें प्रोडक्ट की आईडी है, प्रोडक्ट के नेम है, क्वांटिटी है, प्राइस है और मंथ है। किस मंथ में कौन-कौन से प्रोडक्ट बेचे गए हैं, कितनी क्वांटिटी में बेचे गए हैं, क्या उसकी प्रोडक्ट आईडी है, यह जानकारी इस टेबल में है। अब इस टेबल की हमें रिपोर्ट जनरेट करनी है जिसके लिए हम crosstab query को यूज करने वाले हैं। तो हम टेबल को क्लोज करेंगे। Query को लगाने के लिए हम क्रिएट टैब को सिलेक्ट करते हैं, query डिजाइन पर क्लिक करते हैं। अब हमें जो query लगानी है वह प्रोडक्ट टेबल पर लगानी है, तो हम प्रोडक्ट टेबल को ऐड करेंगे और शो टेबल डायलॉग बॉक्स को क्लोज कर देंगे। यहां पर हमें जो query लगानी है वह है crosstab query, तो हम सिलेक्ट करेंगे crosstab query को। अब हमें रिपोर्ट में जो जो डेटा, जो जो कॉलम ऐड करने हैं उनको हम सिलेक्ट करेंगे। तो फॉर एग्जाम्पल हम अपनी रिपोर्ट में प्रोडक्ट का नाम, प्रोडक्ट का मंथ और प्राइस, मतलब हमारी जो रिपोर्ट बनेगी उसमें यह जानकारी आएगी कि कौन सा प्रोडक्ट बेचा गया है, किस मंथ में बेचा गया है और टोटल हमें एक मंथ में कितनी प्राइस किस प्रोडक्ट से प्राप्त हुई है। अब हमें crosstab फील्ड में यह डिसाइड करना है कि कौन सा कॉलम हमारा रो की हेडिंग होगा, कौन सा कॉलम हमारा कॉलम की हेडिंग होगा और किस कॉलम की हमें वैल्यू शो करनी है। तो हमने प्रोडक्ट नेम को रो की हेडिंग बना दिया, मंथ को कॉलम की हेडिंग बना दिया और प्राइस की हमें क्या शो करनी है, वैल्यू। और ग्रुप बाय में हम सेलेक्ट करेंगे सम, मतलब हर प्रोडक्ट के हिसाब से मंथ वाइज हमें प्राइस का सम शो किया जाएगा। अब हम query को रन करते हैं। आप देख सकते हैं हमारे सामने एक आउटपुट, एक रिपोर्ट बनकर आई है जिसमें प्रोडक्ट का नाम हो गया हमारी रो हेडिंग, मंथ के नाम हो गए हमारे कॉलम के हेडिंग, और किस मंथ में हमने किस प्रोडक्ट की कितनी सेल करी है, कितना पैसा कमाया है, यह रिपोर्ट हमें यहां पर शो की जा रही है। आप देख सकते हैं सीडी जो है वह हमने फरवरी मंथ में दस रुपए की सेल करी है। कीबोर्ड हमने मार्च मंथ में छह सौ रुपए का सेल किया है। मॉनिटर हमने दिसंबर मंथ में तीन हजार रुपए के सेल करे हैं। माउस हमने जनवरी मंथ में पांच सौ रुपए के सेल करे हैं और पेन ड्राइव हमने मार्च मंथ में दो सौ रुपए की सेल करी है। प्रिंटर हमने जनवरी मंथ में बीस हजार रुपए का सेल किया है। यह जो रिपोर्ट बनी है यह प्रोडक्ट टेबल के आधार पर बनी है। आप देख सकते हैं जो कीबोर्ड है वह हमने मार्च मंथ में छह सौ रुपए के बेचे हैं। टोटल सेल कितने की करी है कीबोर्ड की मार्च में? छह सौ रुपए की। यदि आप टेबल को ओपन करके देखेंगे तो आप देख सकते हैं कीबोर्ड हमने एक बार पांच बेचे थे तीन सौ रुपए के, पांच कीबोर्ड बेचे थे तीन सौ रुपए के, जो हमने कब बेचे थे? मार्च में। एक बार और हमने दो कीबोर्ड बेचे हैं तीन सौ रुपए के, ये भी कब बेचे हैं? मार्च में। तो हमने दो बार मार्च में कीबोर्ड को बेचा है तीन तीन सौ रुपए का। तो यहाँ पर आउटपुट में हमें टोटल कितना दिख रहा है? छह सौ रुपए। वो भी किस मंथ में दिख रहा है? मार्च में। यह होती है crosstab query, जो कि एक टेबल की रिपोर्ट जनरेट करके हमारे सामने शो करती है। तो crosstab query को हमने दो एग्जाम्पल से समझा, एक स्टूडेंट टेबल से और एक प्रोडक्ट टेबल से। इस प्रकार की यदि आप रिपोर्ट जनरेट करना चाहते हैं तो आप crosstab query का यूज कर सकते हैं। आज की वीडियो में हमने MS Access में crosstab query को लगाना सीखा। आप इसको प्रैक्टिकली यूज करके देखें। यदि आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछें। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।